तो हम शुरुआत कर रहे हैं भारत के प्राचीन इतिहास की, और उस प्राचीन इतिहास में मैं आपको सुनाने जा रहा हूं वैदिक काल का इतिहास। वैदिक काल नाम में ही वेद आ रहा है। वेद यानी अपौरुषेय, बाइबल यानी अपौरुषेय, कुरान यानी अपौरुषेय, आदि ग्रंथ यानी अपौरुषेय। आपको जानकर यह हैरानी नहीं होती कि अपौरुषेय, इन सारी किताबों को अपौरुषेय क्यों कहा जाता है? उसके पीछे क्या मकसद रहा होगा? उसके पीछे क्या उद्देश्य रहा होगा? उद्देश्य बड़ा महान था। आधुनिक युग और आधुनिक युग से पहले, मतलब जिस युग में आप रह रहे हैं और जिस युग में वैदिक काल के लोग रहते थे, यानी प्राचीन और मध्यकाल जिसको हम कहते हैं, हम पूरे इतिहास को दो भाग में बांटेंगे, एक पूर्व आधुनिक काल, एक आधुनिक काल। तो जब भी मैं आपसे कहूंगा पूर्व आधुनिक काल, उसका मतलब होगा प्राचीन काल और मध्यकाल। और जब भी मैं आपसे कहूंगा आधुनिक काल, उसका मतलब होगा अभी का युग जो चल रहा है, औद्योगिक क्रांति के बाद का युग। हालांकि बड़े सारे इतिहासकार उसको चौदह सौ तिरपन से भी मानते हैं, उस पर भी हम चर्चा करें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप जिस भी बात से मेरे असहमत रहें, जिस भी बात पर आपको हमें कुछ मैसेज भेजना है, आप सभी के मैसेज का स्वागत रहेगा। मैं जो भी आपसे बताऊंगा, मैं तथ्यों के साथ बताऊंगा, मैं आपको सोर्स के साथ बताऊंगा, मैं आपको पुस्तकों के साथ बताऊंगा। इसलिए हमारे जितने भाई बंधु किसी भी चीज की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी चीज की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये प्रोग्राम उनके लिए तो विशेषकर इंपॉर्टेंट है। हालांकि भारत के सभी नागरिकों के लिए है और दुनिया भर के लोगों के लिए है कि वो जान सके भारत का गौरव। वेद, तो जब भी मैं आपसे कहूंगा पूर्व मध्यकाल, पूर्व आधुनिक काल, तो पूर्व आधुनिक काल का मतलब हुआ प्राचीन और मध्यकाल। और जब मैं आपसे कहूं आधुनिक काल, तो आप सोचिएगा औद्योगिक क्रांति के बाद का काल। पूर्व मध्यकाल में, सॉरी क्षमा चाहता हूं, <clears throat> पूर्व आधुनिक काल में धर्म संविधान की भूमिका अदा करता था। धर्म पर तो विशेष चर्चा, आप चिंता मत करिए, ऐसा नहीं मैं धर्म यहां खत्म कर दे रहा हूं। धर्म के एक एक पहलू की चर्चा, ब्राह्मण धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, सारे धर्मों पर चर्चा होगी इस मंच पर साक्ष्यों के साथ। तो आधुनिक काल से पूर्व का जो युग था वहां धर्म संविधान था। जैसे आज हमारे पास लिखित संविधान है जिसपे राष्ट्र चल रहा है, ऐसे आधुनिक काल से पूर्व धर्म संविधान था और उस संविधान का काम था समाज का संचालन।
अब वो संविधान किसने लिखा है? आप और उसे ईश्वर ने लिखा है, भगवान ने लिखा है, गॉड ने लिखा है, अल्लाह ने लिखा है। तो अब भगवान और अल्लाह और गॉड नीचे तो आएगा नहीं, तो उसका नीचे रिप्रेजेंटेटिव होगा। समझिए, धर्म क्या था आधुनिक काल से पूर्व? संविधान था, और वो अपौरुषेय है। धार्मिक ग्रंथ अपौरुषेय है, पुरुष द्वारा लिखित रचित नहीं है। अपौरुषेय, ईश्वर द्वारा रचित, भगवान द्वारा रचित, अल्लाह द्वारा रचित। तो अब उस भगवान का रिप्रेजेंटेटिव भी नीचे होगा, तो वो कौन होगा? राजा। इसीलिए आधुनिक काल से पूर्व राजा को भगवान का प्रतिनिधि कहा गया। अशोक ने क्या उपाधि ली? देवानाम पियदसी, मैं देवताओं का प्रिय। गुप्तों ने क्या उपाधि ली? परम भागवत। फिर जब मध्यकाल शुरू हुआ तो मुसलमान शासकों ने क्या उपाधि ली? जिल्ले इलाही। आज जो हमारा प्रधानमंत्री है, आज जो दुनिया में राजा है, वो जिल्ले इलाही नहीं है, वो जिल्ले जमहूरियत है। अब संविधान कौन लिखा? जनता ने। तो आज का राजा जनता का प्रतिनिधि है और आधुनिक काल से पूर्व का राजा ईश्वर का प्रतिनिधि।